नमस्कार में साक्षी MNS न्यूज लाइब में आप सभी दर्शकों का स्वागत है देखते आज की खास खबर आज मैं आपको जिसके बारे में बताने जा रही हूँ वो है नताशा दी जिनको नहीं पता गट्स मतलब पेट और गट्लेस मतलब जिनके पास पेट नहीं है क्या आप ऐसा सोच सकते हैं जी हाँ नताशा दी के पास पेट नहीं है और मैं आपको बता दू पेट बाहर नहीं पेट शरुरी के अंदर होता है तो ऐसा क्या हुआ था कि नताशा के पास पेट नहीं है नताशा की शादी हुई थी 1908 में लेकिन उनकी शादी अच्छी नहीं चली जिसके कारण वो बहुत ज्यादा क्रेस में रहती थी लेकिन कोशिश कर रही थी कि उनकी शादी सर्वाइब करे पर उन्होंने हम सबके तरहा ध्यान नहीं दिया कि स्ट्रेस उनके जीवन में कितना इफेक्ट कर रहा है उनका डिवोस हुआ 2010 की बात है जब वो बैंगलोर में रहती थी अपने डिवोस के बात उनको अचानक पेंच शुरू होता है जो किसीने नुकीली पिंच चुबा रहा हो जैसा था अपने बाइक कंधे में और उसके चलत उन्होंने अपनी इस बिमारी को कई डॉक्टर्स को भी दिखाया पर आराम नहीं पड़ा मजे की बात तो यह है कि वो भी जब भी खाना खाती थी तो उनके गंदे में तकलीव और बढ़ जाती थी और उनको नहीं समझ रहा था कि वो इनको बार-बार क्यूं हो रहा है की रूप में उनके जीवन में एक डॉक्टर आए यह केम होस्पिटल की बात है और डॉक्टर का नाम है डॉक्टर सुल्यभान भाले राव भाले राव ने उनको देखा और उनसे पूछा कि क्या वो जब भी खाना खाती है तो उनके गंदे में दर्धूटा है तब जाकर तब जाकर उनको पता चला कि उनके पेट में एक इतना बड़ा टिमर है जिसने उनके पूरे पेट का आकार ले चुका है और इसके अलावा उनके पेट में दो अलसर भी थे जो रेगुलर ड्रीट कर रहे थे उनको जल से जल सरजरी के लिए बोला गया 9 गंटे की सरजरी च खाती खाना जल से जल्दी उनके शरी से बहार निकल जाता उनके जीवन में इतना कुछ होने के बावजूद वो अपना जीवन बड़े ही सकरात्मक तरीके से जी रही है और खास बात यह है कि वो पेट ना होने के बावजूद नए नए रेसिपी बनाती है और सोशल मीडि से मनस हिंदी आप डाउनलोड करें मनस न्यूज लाट देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से मनस हिंदी आप डाउनलोड करें और हमारे चैनल को सब्स्राइब करें तब तक के लिए धन्यावार